नमस्कार, Renuka Rani Singh Mahadev चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। समय क्या है, समय का सम्यक उपयोग कैसे करें, इसी के विषय में कुछ संक्षिप्त जानकारी लेकर उपस्थित हुई हूँ। समय ही जीवन है और जीवन ही समय है। समय की महिमा एवं मर्यादा में जीवन के सभी रहस्य समाहित हैं। जीवन से समय को निकाल दिया जाए तो जीवन की कल्पना भी संभव नहीं है। समय के बिना जीवन का कोई अर्थ नहीं है। समय के सदुपयोग में ही जीवन का अर्थ प्रकट होता है। समय का महत्व समझने के लिए यह बात हमें हमेशा याद रखनी चाहिए कि हमें जीवन भी जन्म के क्षण से ही मिला है। जन्म के क्षण से ही हम सबने जिंदगी का अनुदान और वरदान पाया है। तब से लेकर आज तक क्षण क्षण की बूंदों से बनी हुई समय की धारा में हम सतत प्रवाहमान हैं। समय क्या है? विज्ञान की भाषा में कहें तो समय एक भौतिक राशि है। जब समय व्यतीत होता है तब घटनाएँ घटित होती हैं तथा समय चक्र परिवर्तित होता है, बदलता है। इसीलिए दो लगातार घटनाओं के होने अथवा किसी गतिशील बिंदु के एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक जाने के अंतराल को समय कहते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि समय एक भौतिक तत्व है जिसे घड़ी यंत्र से नापा जाता है। सापेक्षतावाद के अनुसार समय स्पेस के सापेक्ष है। सामान्य रूप से समय का मापन पृथ्वी के सूर्य के सापेक्ष गति से उत्पन्न स्पेस के सापेक्ष समय से किया जाता है। समय को नापने के लिए सुलभ घड़ी यंत्र पृथ्वी ही है, जो अपने अक्ष एवं कक्षा में घूमकर हमें समय का बोध कराती है। समय को काल भी कहते हैं। काल अर्थात सबको अपने में समाहित करने वाली जो सर्वोपरि सत्ता है। इसीलिए भगवान कृष्ण गीता में कहते हैं, मैं काल हूँ, काल से बड़ा कोई नहीं है और काल से परे कोई नहीं है। जहाँ काल समाप्त होता है वहाँ कुछ भी नहीं होता है, सब कुछ समाप्त हो जाता है और जहाँ काल होता है वहाँ सब कुछ होता है, समस्त संभावनाएँ विद्यमान होती हैं। दुर्गा सप्तशती में समय को शक्ति का स्वरूप माना गया है। माता भगवती की लीला और उसके रहस्य इसी काल के गर्भ में समाहित हैं। माता भगवती की समस्त शक्तियों के रहस्य जिनसे इस सृष्टि का सृजन होता है और सृजन के बाद लय होता है, इसी काल की महिमा में अवस्थित है।
काल को कल्पनाएँ भी कहा जाता है, अर्थात जो भी कल्पना की जाती है, काल उसे पूर्ण कर देता है। बस आवश्यकता तो इसकी पहचान करने की है और इसका समुचित नियोजन करने की है। समय की पहचान बड़ी बात है। समय न तो अच्छा होता है और न ही बुरा होता है। समय तो बस समय होता है। जो समय को पहचान लेता है और उसके अनुरूप अपना पुरुषार्थ करता है, वह कभी भी असफल नहीं हो सकता है, सदा सफल होता है। सफलता और असफलता का रहस्य संकल्प के साथ किए जाने वाले पुरुषार्थ में निहित है। समय की अनुकूलता के साथ किया जाने वाला हर कार्य सफलता का द्योतक है। उचित समय में जो कार्य किया जाता है, उसकी सफलता असंदिग्ध होती है और अनुचित समय में जो कार्य किया जाता है, उसकी सफलता सदैव संदिग्ध बनी रहती है। इसलिए आवश्यकता है समय की पहचान और उसके अनुरूप पुरुषार्थ का सही नियोजन, यानी सही ढंग से समय का उपयोग करना। जीवन का हर क्षण, हर पल अपने में बहुमूल्य है। कोई भी क्षण ऐसा नहीं है कि वह व्यर्थ है, क्योंकि हर क्षण अपने साथ एक नया और अनूठा अवसर लेकर आता है। इस अवसर का यदि सदुपयोग कर लिया जाए तो जीवन की नई राहें खुल जाती हैं और यदि यह अवसर फिसल गया तो हम बहुत कुछ खो बैठते हैं। वह सब कुछ जिसे पाकर जीवन धन्य हो सकता था, उससे वंचित हो जाते हैं। जीवन का प्रत्येक क्षण बेशकीमती है, इसका कोई विकल्प नहीं है, कहीं कोई दूसरा इसके साथ नहीं है। यह क्षण अपने आप में बस एक ही है, उसके जैसा दूसरा कोई नहीं है। जो यह हमें देने वाला है, वह दोबारा हमको कभी कोई न दे सकेगा। क्षण में जीवन है और क्षण में मृत्यु। क्षण में ही सफलता और असफलता का रहस्य भी समाहित है। जैसे एक चिकित्सक के लिए एक सही क्षण बड़ा महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि उसके उस क्षण पर ही रोगी का जीवन और उसकी मृत्यु निश्चित होती है। चिकित्सक यदि ऑपरेशन करते समय कोई गलती कर बैठता है तो रोगी की मृत्यु सुनिश्चित है और यदि वह उस क्षण का उपयोग कर लेता है तो रोगी को एक नया जीवन मिल जाता है।
विषम समय की विषमता से आलसी एवं डरपोक लोग ही घबराते हैं। जो साहसी एवं पुरुषार्थी होते हैं, उस विषम समय में भी सर्वश्रेष्ठ कार्य कर लेते हैं। योगी कथामृत के रचयिता योगानंद कहते हैं कि मैंने अपने जीवन में हमेशा उस विषम समय को चुना जिसमें कुछ भी संभव नहीं हो सकता था, परंतु भगवान का नाम लेकर मैं उस चुनौती को स्वीकार करता था और मैं एक महत्वपूर्ण कार्य करने में सफल हो जाता था। स्वामी विवेकानंद का जीवन तो अतिशय विषम एवं कष्ट साध्य था। उनकी घर की परिस्थितियाँ, स्वयं की शारीरिक स्थिति आदि सभी अतिशय विपरीत एवं प्रतिकूल थे, परंतु कौन नहीं जानता है कि उन्होंने इन प्रतिकूलताओं को अनुकूलताओं में परिवर्तित कर दिया। इस तरह जो समय की अनुकूलता की प्रतीक्षा करते हैं और वर्तमान समय का उचित सम्मान नहीं करते वे कभी सफल नहीं हो सकते हैं। समय को साध कर कम समय में भी महान कार्य किया जा सकता है। छोटे से जीवन में कई जीवन जिए जा सकते हैं। आदि गुरु शंकराचार्य की उम्र बत्तीस वर्ष थी। इस छोटी सी उम्र में उन्होंने जो कर दिखाया उसे अनगिनत जीवन जीकर भी नहीं किया जा सकता है। स्वामी विवेकानंद जी की उम्र उनतालीस वर्ष थी। महर्षि दयानंद की उम्र बयालीस वर्ष थी। भगिनी निवेदिता की उम्र पैंतालीस वर्ष थी। रामानुज की उम्र अड़तीस वर्ष थी। इस छोटी सी उम्र में इन्होंने जो कर दिखाया वह मात्र समय के सम्यक उपयोग से ही संभव था। हम अपने सामान्य से जीवन में भी महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं। इसके लिए हमें समय प्रबंधन की आवश्यकता है। हमें अपनी आवश्यकता एवं उद्देश्य के अनुरूप अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित करने की ज़रूरत है। दिनचर्या सबकी एक समान नहीं हो सकती है अलग अलग होती है। इसलिए हमें अपनी दिनचर्या को व्यवस्थित करने की आवश्यकता है। ध्यान रखने की ज़रूरत है कि कार्य करते समय हमारा शरीर और मन पर्याप्त सक्रिय रहे। सही समय पर भोजन, नींद एवं कार्य का नियोजन हमें करना चाहिए। व्यस्ततम दिनचर्या में भी हमें अपनों के साथ हंसने बोलने का समय निकालना चाहिए, अन्यथा दिनचर्या बोझिल और उबाऊ हो जाएगी। समय के साथ साहचर्य करना चाहिए और समय के साथ कार्य की प्राथमिकता निर्धारित होनी चाहिए। इसी में जीवन की सच्ची सार्थकता है। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। जय हिंद, जय भारत।